वो मुर्गा बेचने वाला बताएगा कि देश का जीडीपी कैसे संभालना है। तू शाम को दस मुर्गा सही से बेच ताकि तेरे घर का आटा चावल आए। बताओ कैसे देश चलाना है। मुर्गा बेचो और रोटी आटे का इंतजाम करो। और कीड़े मकोड़े मिटा ले, मिटा लेना। योगी modi को घसीट के हम डालेंगे, उनको ये से वो कर देंगे। अगर आप बोल रहे हो कि योगी को आप घसीट के जेल में डलवाओगे, modi को जीना मुश्किल करोगे, तो आम जनता का क्या अस्तित्व है? आप हम क्या सेफ हैं? क्या आप रिपोर्टिंग कर रहे थे तो आपके मन में एक डर आया था कि यहाँ कुछ हो सकता है मेरे साथ?
बिल्कुल था, मेरे मन में बिल्कुल था।
पहला इसका हुआ मुर्गे का दुकान का बोला कि साल भर आपका फेस्टिवल आता है, कभी मुर्गे में ये बंद करते थे हो, कभी करवा चौथ होता है, ये होता है, मतलब तुम्हारे में जो जो चीज़ हराम है तो प-, बेचने में और ये करने में हराम नहीं है। तुम जिस जगह में अपना इलाका बना लेते हो, क्या होता है muslim और हिंदू इलाका? क्या यहाँ यहाँ हजार एक लाख लोग हिंदू हो गए तो हिंदू का इलाका हो गया और आपका वो हो गया, सब काम धंधा कर रहे हैं ना। क्या वहाँ एक फल का दुकान है वो muslim भाई नहीं बेच? आपको एक राम मंदिर बनने का इतना दुख है कि दूसरे कंट्री से भी स्टेटमेंट आ जाता है कि जिस दिन वहाँ सरकार बदलेगी या हमारी मेजोरिटी होगी हम आपके राम मंदिर को हटवा देंगे। वो मुर्गा बेचता है, उसको मेरा अगर वो देखे ना कभी भी जेल से छूटेगा तो उसको बोलना यहाँ इंदिरापुरम में रहता हूँ, प्रकाश सिंह नाम है, कभी भी हुआ है, कोई इकोनॉमिस्ट बोलता है, कोई पढ़ा लिखा आदमी बोलता है, कोई ऐसा बोलता है कि उसको स-, इंटेलेक्चुअल बात करता है, समझ में आता है। सिर्फ बिजनेस बिजनेस बिजनेस, हर चीज़ में बिजनेस, जहाँ फायदा हो रहा है वो सही है और जहाँ तुम्हारा फायदा नहीं हो रहा है गलत हो रहा है। उसने वो भी बोला ना, एक, एक, एक और मैं ऐड करना चाहूँगा, अगर मैं गाय को माँ मानता हूँ तो बैल, बैल क्या गजब में खेत में मेहनत नहीं करता है? आज ट्रैक्टर आए हैं ना तो वो भी तो बाप की तरह मजदूरी कर रहा है। तुम्हारी सोच घटती आएगी कि तुम लोग खाने का सोचते हो, हम खाने का नहीं सोचते हैं। अपने एक बात बताओ, बोलते हैं कि, अ, अ, बैल को दूसरे को मौसी मान लो, भैंस को मौसी मान लो, तो एक बात बता मेरे भाई, तेरे से पूछता हूँ, क्या तू अपनी माँ का दूध पीता है तो क्या अपनी मौसी का भी दूध पीता है? एक का ही पीता है ना।
धर्म को लेकर ऐसी अभद्र टिप्पणी करना, पहले इस पे क्या कहना चाहेंगे? योगी जी का खौफ कहाँ पे है?
बात भाई साहब देखिए, बात खौफ की नहीं है उनका। तो आपका जो वीडियो वायरल हो रहा था उसमें मैंने एक और स्टेटमेंट उनमें उन्होंने जो ऐसे तो लिस्ट बना के लाया हूँ पूरा का पूरा, क्या क्या इन लोगों ने बोला है। इन लोगों ने क्या बोला कि एक बार सरकार जाने दो, योगी modi को घसीट के हम डालेंगे, उनको ये से वो कर देंगे। अरे भैया, जब तुम्हारी सरकार, तुम्हारी मेरी सरकार क्या राष्ट्र की चुनी हुई सरकार होती है ना। आपने क्या जिसको मन था वोट नहीं दिया आपने? आप क्या दिखाना चाहते हो कि कोई राष्ट्र में आपके स्टेट में अच्छा काम करवा रहा है, आप उसी को निकाल, आम जनता की क्या औकात है? अगर आप बोल रहे हो कि योगी को आप घसीट के जेल में डलवाओगे, modi को जीना मुश्किल करोगे, तो आम जनता का क्या अस्तित्व है? आप हम क्या सेफ हैं? क्या आप रिपोर्टिंग कर रहे थे तो आपके मन में एक डर आया था कि यहाँ कुछ हो सकता है मेरे साथ? आप जवाब दीजिए, आया था कि नहीं?
बिल्कुल था, बिल्कुल था, मेरे मन में बिल्कुल था।
तो ये डर क्यों है? इन लोगों ने ऐसा एटमॉस्फेयर क्यों बनाया है कि अपने देश में एक शब्द बोलने से पहले हमें चार बार सोचना पड़ेगा? आप खुल के कोई बात बोल देते हो क्यों? क्योंकि देश आपका है, हम नहीं बोल सकते, और हम बोल देंगे तो आप ग्रुपिज्म करोगे, मारोगे, ये करोगे। इसने क्या क्या सवाल उठाए हैं, मेरा तो दिमाग गुस्से से भर चुका है।
इसके कुछ कुछ चौदह सवाल हैं जो आपके चैनल पे इसने बोला। पहला इसका हुआ मुर्गे का दुकान का बोला कि साल भर आपका फेस्टिवल आता है, कभी मुर्गे में ये बंद करते थे हो, कभी करवा चौथ होता है, ये होता है। अरे भाई साहब, ये कोई क्या इस्लामिक नेशन है? ये क्या कोई सेकुलर राष्ट्र नहीं है? आप बोलते हो कि धर्म का सम्मान करो, एक साथ मिलजुल के रहना है, तो क्या हम मिल के नहीं रह सकते हैं? तुम हमारा सम्मान करोगे तभी हम तुम्हारा सम्मान करेंगे ना। तो सिर्फ क्या बिजनेस के लिए ही धर्म है? मतलब तुम्हारे में जो जो चीज़ हराम है तो प- बेचने में और ये करने में हराम नहीं है, तो वहाँ क्यों नहीं निभाते हो फिर धर्म? फिर अगर मैं बोल रहा हूँ तो मैं मैं गलत आदमी हो गया, मैं हेट स्पीच फैला रहा हूँ। अपनी सोच और अपनी विचारधारा को बदलो। तुम जिस जगह में अपना इलाका बना लेते हो, क्या होता है muslim और हिंदू इलाका? मैं आपसे पूछता हूँ, क्या यहाँ यहाँ हजार एक लाख लोग हिंदू हो गए तो हिंदू का इलाका हो गया और आपका वो हो गया, सब काम धंधा कर रहे हैं ना? क्या वहाँ एक फल का दुकान है वो muslim भाई नहीं बेच रहे हैं? यहाँ क्या कोई नेपाल का कोई बिहार का नहीं बेच रहा है? आप क्यों ये साबित करने में लगे रहते हो कि हम जहाँ गढ़ बन गया ये हमारा हो गया, ना हम यहाँ तुम्हें रहने देंगे, ना तुम्हें बिजनेस करने देंगे, ना तुम्हारा सर्वाइवल मुश्किल कर देंगे। आप जो मैसेज देना चाहते हो ये पूरा भारत का राष्ट्र देख रहा है। आप अगर कोई आंख में पट्टी बांधा हुआ है, कोई सोच रहा है अरे भैया चलो कुछ नहीं सब ये नहीं है। देश में कोई जजमेंट पास किया जाता है, देश में कोई स्टेटमेंट बोला जाता है, तो हम देखते हैं कि तुम क्या दिखा रहे हो, क्या दर्शा रहे हो। हम तो हेट स्पीच नहीं फैला रहे हैं। अगर कल आ, आज गाजियाबाद पुलिस ने उसको अरेस्ट किया, मुसलमानों को रहने नहीं देंगे, जीने नहीं देंगे, तुम बोले, तुम बोले रहने नहीं दोगे, तो बोलने का मतलब है कि तुम बोले तो तुम्हारे ऊपर हेट स्पीच लगा। हम जो बोलेंगे हम तुम्हारे सवालों का जवाब दे रहे हैं। तुम्हारे एरिया में घुस के न्यूज़ लेने में डर लगे, तुम्हारा तुम्हारा एरिया क्या होता है? क्या इजराइल की तरह गा- प- प- गाजा पट्टी बना रखे हो कि आने वाले टाइम में तुम लोग को हिले नहीं देंगे? तो सुन लो, नया भारत है, डिजिटल युग है, हम भी देख रहे हैं, हम भी सीख रहे हैं। अगर हमें छेड़ोगे तो हम भी परेशान करेंगे। और हम पे हेट स्पीच डलवाओ। और किस बात का हेट स्पीच? तुम खुल के बोल रहे हो तो ठीक है, हम तुम्हें जवाब दे देंगे तो हम बुरे हो गए। बुरे तुम हो, तुम्हारी सोच बुरी है।
वो बोला कि जब मैं उससे बातचीत कर रहा था, वो बोला कि जब हमारी सरकार आएगी, अभी किसी, अभी वो किसकी सरकार है और उनकी सरकार का क्या रूप मानते हैं आप?
हमारी और तुम्हारी सरकार क्या है? क्या जो तुम्हारी सरकार है तो तुमने क्या वोट नहीं दिया होगा अपोजिशन में? तुम हार गए। मान लो अगर कोई कांग्रेस को वोट दिया, कोई bjp को दिया, bjp जीती तो उसको ज़्यादा वोट परसेंटेज मिला उसके काम के बेसिस पे, पब्लिक के ओपिनियन पे, तू नहीं दिया। अब इसका मतलब क्या हुआ? क्या कांग्रेस की सरकार आ जाएगी तो पाकिस्तान को अंदर बुला लोगे, चेयर टेबल पे खाओगे? वंस दुश्मन इज ऑलवेज अ दुश्मन, मतलब कोई हमारा देश का दुश्मन है तो रहेगा। आप अपनी राजनीतिक पॉलिटिक्स देश के अंदर खेलो, bjp कांग्रेस समाजवाद जो करना है करो, जिस पार्टी को वोट देते हो दो, लेकिन इतना भी नीचता मत दिखाओ। बात बड़े बड़े घोंसलेबाजी, सेकुलरिज्म है, ये है, मिल के रहो तो मिल के यहाँ कहाँ चला गया? लोग यहाँ जितने सुन रहे होंगे इनको लग रहा है भाई इतना तेज क्यों बोल रहा है, इतना गलत क्यों बोला, तुमने क्या बोला? मैंने तो गोरा चिट्ठा बना रखा है आपके चैनल का।
तो नाम बदलने की बात कर रहा है कि जब सरकार आएगी नाम बदल देंगे, प्रयागराज का भी ब- बदल देंगे, सब कुछ बदल देंगे। वो तो
उसने ये बोला कि जब हमारी सरकार आएगी तो तुम जो जो किए हो हम नाम बदल देंगे, तुम नाम बदल रहे हो। सुनो, इस देश में कुछ नहीं बदलता, बदला तुमने। सुनो, क्या क्या इलाहाबाद का नाम पहले फर्रुखाबाद था? क्या इलाहाबाद का नाम पहले कुछ था? इलाहाबाद का नाम पहले प्रयागराज ही था। इसको चेंज करना नहीं बोलते हैं, इसको रिस्टोर करना बोलते हैं कि जो पुरानी चीज़ें जो थी उसको वापस से वही किया गया। अगर वो उसकी जगह कोई और नाम रखता तो चेंज करना गया। इसका मतलब तो तुम यही बता रहे हो ना कि राम मंदिर बना है, कल हमारी आएगी तोड़ लेंगे। ऐसे कैसे तोड़ लोगे? ऐसे कैसे? और तुम्हारा ही लोग है लड़ने वाला, बोलने वाला। हम क्या हाथों में चूड़ियाँ पहन लिए हैं, और चूड़ी पहन के भी हम किसी नारी का क्यों भाई, चूड़ी भी तो औरत पहनती है गर्व से। ये जो दिखा रहे हैं, जनता दिख रही है, हमें पता चल रहा है। तुम नाम बदलने पे लड़ रहे हो, रिस्टोर किया गया। तुम बोलते हो तुम्हारी सत्ता थी, तुम्हारी सरकार थी जब मुगल थे, इतने मंदिर तोड़ दिए तीस चालीस हजार। क्या तीस चालीस हजार कोई मांग रहा है? दो तीन में ही छाती फट रहा है कि तुम हमारे मंदिरों को तोड़ दिए, तुम हमारे तुम हमारे मस्जिदों को तोड़ के मंदिर बना रहे हो। तो मेरे भाई एक बात बताओ, आपसे मैं सवाल पूछता हूँ, आपको एक राम मंदिर बनने का इतना दुख है कि दूसरे कंट्री से भी स्टेटमेंट आ जाता है कि जिस दिन वहाँ सरकार बदलेगी या हमारी मेजोरिटी होगी हम आपके राम मंदिर को हटवा देंगे। तो आप ये क्यों नहीं सोचते हो, जब आपका मुगलिया सल्तनत था या दिल्ली सल्तनत, चाहे खिलजी वंश हो, सैयद वंश हो, तुगलक वंश हो, लोधी वंश हो, जितने भी वंश रहे, उसमें आपने तीस चालीस हजार मंदिरों को तोड़ा, तो वहाँ पे जो हमारे लोग थे उनके दिल पे क्या बीती होगी? क्या उनकी आस्था नहीं, उनके भगवानों को तोड़ दिया गया? क्या काशी विश्वनाथ में आपने ऊपर का तोड़ा, गुंबद डाल दिया, इस पे दुख नहीं लगता है? तो आपको अगर इतना ही आपका पावर था, इतना ही आप इतने पावरफुल बनते थे, तो कहीं मंदिर है उसके बगल में भी तो बनवा सकते थे, आपने क्यों उसी के ऊपर बनवाया? इसका मतलब अब इंटेंशन था कि डायरेक्ट उसको वो करना है।